नमस्कार दोस्तों, तो अगर आपने भी mukhyamantri kanya utthan yojana में अपना फॉर्म फिल किया है, चाहे टेंथ पास में फॉर्म फिल किया है या फिर ट्वेल्थ पास में फॉर्म फिल किया है, और दोस्तों अभी तक आप लोग का पैसा जो है कि नहीं आया है, तो मैं आज आप लोग को हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल रहा हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों आप लोग का किसी भी तरह का प्रॉब्लम होगा, आप लोग का पैसा हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ पैसा वापस आ जाएगा। दोस्तों उसके लिए आप लोग को करना क्या है, करना दोस्तों बहुत ही आसान है। इस चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए और ये वीडियो को पूरा देखिएगा, आप लोग का जो भी प्रॉब्लम होगा दोस्तों आज सॉल्व कर दिया जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो एक अपडेट आया है, पहले इसके बारे में हम लोग समझ लेते हैं। दोस्तों वो अपडेट क्या आया है उसको जानने के लिए हम लोग चलते हैं इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे जाने के लिए दोस्तों आपको गूगल में सर्च करना होगा मेधा सॉफ्ट। मेधा सॉफ्ट आप लिख के जैसे ही सर्च करते हैं आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाता है। तो ये जो मेधा सॉफ्ट का पोर्टल है आपको इसको ओपन कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोग के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल जाएगा। तो जो ये अपडेट है वो टेंथ के लिए, ट्वेल्थ के लिए और मुख्यमंत्री मेधावृद्धि योजना, ये तीनों योजनाओं के लिए दोस्तों ये अपडेट है। जैसे कि <clears throat> मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ ट्वेल्थ के लिए 2023 सेशन के लिए, यहाँ पे मैं इसके वेबसाइट पे ओपन करता हूँ। तो दोस्तों <clears throat> यहाँ पे आप लोग को देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे आप लोग इसका वेबसाइट ओपन हो गया है, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे साफ साफ बताया जा रहा है कि आवश्यक सूचना, सभी छात्रों को सूचित किया जाता है कि जिन्होंने भी अपना फॉर्म फाइनलाइज नहीं किया है वे अपना फॉर्म तीस एक दो हज़ार चौबीस यानी तीस जनवरी 2024 से पहले फॉर्म को फाइनलाइज कर लें, अन्यथा उसके बाद फाइनलाइज का प्रोसेस बंद कर दिया जाएगा। अगर आप लोग ने तीस एक दो हज़ार चौबीस से पहले फॉर्म को फाइनलाइज नहीं करते हैं तो आप लोग का दोस्तों फाइनलाइज का प्रोसेस बंद कर दिया जाएगा और हो सके आप लोग का पेमेंट भी न दिया जाए। दोस्तों इस डेट को बहुत बढ़ाया गया, पहले एक तारीख था, फिर उसको पंद्रह किया गया, फिर तीस किया गया, ऐसे कर कर के दोस्तों इस डेट को बहुत बढ़ा दिया गया है। अब मुझे नहीं लगता है कि अब इस डेट को बढ़ाया जाएगा। डेट बढ़ाया जाता है तो अच्छी बात है, या फिर अगर नहीं बढ़ाया जाता है तो इससे पहले ही दोस्तों आप लोग अपना फॉर्म को फाइनलाइज कर लीजिए। तो देखा दोस्तों, आप लोग को तीस जनवरी 2024 से पहले ही अपना फॉर्म को फाइनलाइज कर लेना होगा। अगर आप लोग ने अभी तक अपना फॉर्म फाइनलाइज नहीं किया है तो 30 जनवरी 2024 से पहले ही अपना फॉर्म को फाइनलाइज कर लीजिए। अब दोस्तों बात कर लेते हैं, मान लीजिए आप लोग का सारा चीज़ वेरीफाई होगा तब तो आप लोग बहुत ही आसानी से अपना फॉर्म फाइनलाइज कर लेंगे। अगर मान लीजिए किसी भी स्टेप में आप लोग का पेंडिंग है तब तो आप लोग के पास यूजर आईडी पासवर्ड आया ही नहीं होगा, और यूजर आईडी पासवर्ड आया नहीं होगा तो आप लोग फॉर्म को फाइनलाइज कर नहीं पा रहे होंगे। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि अगर मान लीजिए आप लोग का डेट ऑफ बर्थ मिसमैच की वजह से फॉर्म अभी तक आप लोग का पैसा नहीं आया है, आप लोग अपना स्टेटस चेक करते हैं और डेट ऑफ बर्थ मिसमैच की वजह से अभी तक आप लोग का पैसा नहीं आया है, वहाँ पे पेंडिंग बता रहा है, या फिर Caste certificate mismatch, category mismatch, ऐसा कोई भी किसी भी स्टेप में अगर आप लोग का पेंडिंग है या फिर मिसमैच है, कोई भी प्रॉब्लम है दोस्तों, तो आप लोग को मेरे स्क्रीन पे मेरा व्हाट्सअप नंबर दिख रहा होगा, आप लोग वहाँ पे कांटेक्ट कीजिएगा। दोस्तों आप लोग का वेरीफाई मेरे द्वारा करवा दिया जाएगा, उसके बाद आप लोग का पेमेंट जो है कि आ जाएगा। अब दोस्तों ये जो काम है वो 30 जनवरी 2024 से पहले ही आप लोग मुझसे कांटेक्ट कीजिएगा, क्योंकि उसके बाद मैं वेरीफाई नहीं करवा पाऊँगा। अगर मान लीजिए डेट इसका आगे बढ़ता है तब फिर से जब डेट बढ़ता है तब तक वेरीफाई होगा, अगर डेट क्रॉस हो जाता है तब आप लोग का वेरीफाई नहीं होगा। इसलिए जल्द से जल्द अगर आप लोग का पेंडिंग है तो मुझसे कॉन्टैक्ट कीजिएगा, आप लोग का वेरीफाई करवा दिया जाएगा। अब दोस्तों मान लीजिए कि आप लोग का सारा चीज़ वेरीफाई है, आप लोगों ने फाइनलाइज कर भी दिया है और अभी तक आप लोग का पेमेंट नहीं आया है, बहुत दिनों से आप लोग का पेमेंट लटका हुआ है, तो दोस्तों आप लोग को करना क्या है, आप लोग को दोस्तों सबसे पहले तो अपना स्टेटस चेक करना है। स्टेटस चेक करने पे अगर सेंड वहाँ पे पेमेंट के लिए इन प्रोसेस में दिखा रहा है तब तो ठीक है, या फिर वहाँ पे <clears throat> जो फाइनल स्टेटस शो होता है अगर वहाँ पे कुछ दिखा रहा है कि अप्रूव फॉर <clears throat> department या फिर अप्रूव फॉर पेमेंट कुछ ऐसा करके लिख के आ रहा है वहाँ पे दोस्तों, तो समझ जाइए कि आप लोग को फिर से यूजर आईडी पासवर्ड डाल के वहाँ पे अप्रूव करना होगा। एक बार आप लोग अपना स्टेटस चेक कर लीजिए और वहाँ पे सेंड फॉर डिपार्टमेंट लिख रहा होगा या फिर पेमेंट सेंड फॉर डिपार्टमेंट या फिर इन प्रोसेस लिख रहा होगा, तब दोस्तों आप लोग का पेमेंट आएगा। और अगर अप्रूव फॉर डिपार्टमेंट या फिर अप्रूव फॉर पेमेंट का ऐसा कोई मैसेज आता है दोस्तों, तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कीजिएगा, आप लोग का सारा प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया जाएगा। तो होप करते हैं दोस्तों आज का वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।